परिचय रोहन और रीमा बगीचे में खेल रहे हैं वे सी सौ जूले पर जूल रहे हैं रीमा, मुझे जूला जूलना बहुत अच्छा लगता है हाँ, यहां तक कि मुझे उपर चड़ना और उतरना भी अच्छा लगता है क्या तुम जानते हो कि हम एक मशीन पर बैठे हुए है मशीन? वो कहाँ है? यह सी सो, यह स्वैम एक मशीन है यह कितनी रोचक बात है न रीमा? बच्चो, आओ इस अध्याय में सरल मशीनों के बारे में और जानते हैं आओ सीखें कारे हो गया है इसका वड़न करना सरल मशीनों की व्याख्या करना हमारे जीवन में सरल मशीनों के महत्व की चर्चा करना विभिन सरल मशीनों की सूची बनाना कारे कब होता है? मैं दौर रहा हूँ मैं जब तोड़ता हूँ तो उर्जा का प्रयोग करता हूँ इसलिए उर्जा कारे करने की क्षमता होती है अब वजन उठाने का समय हो गया है ये डंबल है डंबल उठाना एक भारी काम है हम उर्जा का उप्योग करके बल लगाते हैं हमें भूजन से उर्जा प्राप्त होती है। इस उर्जा का प्रयोग करके हम किसी वस्तू को इस्थानांतरित कर सकते हैं। बल का प्रयोग करके वस्तू का इस्थानांतरन करना कारे कहलाता है। सरल मशीने आउव अब सरल मशीनों को परिभाषित करते हैं ऐसी मशीने जिन में कुछ या कोई भी भाग गतिमान नहीं होता, सरल मशीने कहलाती हैं साधारण मशीनों की खास बात यह है कि वो हमारी मासपेशियों के विस्तार के रूप में प्रयुक्त होती हैं सरल मशीने छे प्रकार की होती हैं. ये नत सम्तल यानि जुका हुआ सम्तल, पहिया एवं थुरी, घिर्नी, उत्तोलक, पच्चर या पेंच हैं. अब हम प्रतेक मशीन के बारे में विस्तार से जानेगे. नत सम्तल यानि जुका हुआ सम्तल नत सम्तल यानि जुका हुआ सम्तल एक ऐसी चप्टी सते होती है, जिसका एक सिरा उंचा होता है, तथा ये कारे को आसान बनाता है, जिससे अधिक दूरी तै करने में कम मेहनत करनी पड़ती है. ये सबसे सरल्दम मशीन होती है, क्योंकि इससे कारे करने में कुछ भी गतिमान नहीं होता है. धाल यानि रैंप, धलान यानि स्लाइट तथा सीडियां नत सम्तल के उधारण हैं. पहिया एवं धुरी क्या आप साइकल चलाने का आनंद लेते हैं? इसमें आप एक सरल्दम शीन पहिया एवं धुरी का प्रयोग करते हैं. इसमें एक पहिया जल्दी तथा आसानी से गति करने में सहता करता है. साइकल में पहिये, कार में स्टियरिंग तथा दर्वाजी की घुंडी आदी पहिया एवं धुरी के उधारण हैं. घिरनी इस लड़के को देखो, वो कुएं से पानी निकाल लहा है, लेकिन वो बाल्टी खींचने में असमर्थ है. अब वो घिरनी की साहता से पानी की बाल्टी खींच रहा है. भार उठाने के लिए एक घिरनी में एक पहिये तथा एक रस्से का प्रेयोग होता है, क्यूंकि ये वस्तूओं को खींचने में प्रयुक तो होती हैं. अता इसे घिरनी यानि पुली कहा जाता है. क्रेन, जंडे का खंबा यानि फ्लैक पूल तथा मिनी ब्लाइंड इसके उधारण हैं. उत्तो लग क्या आप जानते हैं कि जमीन पर एक सी सौ कैसे कारिक करता है? वैसे आप अपने दोस्त को इतना उचा नहीं उठा सकते हैं. लेकिन जब आप सी सौ के दूसरे चोर पर होते हैं, तो उसे आसानी से उठाया जा सकता है. जब आप और आपका दोस्त सी सौ के दोनों छोरों पर बैट रहे होते हैं तो ये केंदर में स्थित एक नियत बिंदू होता है ये नियत बिंदू आधार यानि आलम्ब कहलाता है आप अपने दोस्त को उठाने के लिए जो बल लगाते हैं वो आयास कहलाता है दूसरे छोर पर बैठा हुआ आपका दोस्ट भार कहलाता है एक उत्तोलक एक सीधी छड़ होती है जोकि एक निश्चित बिंदू पर जलती है एक उत्तोलक आपको भार उठाने में सहायता करता है सी सौ प्लास यानि प्लेयर तथा बोतल खोलने के यंद्र आदी उत्तोलक के उधारन है उत्तोलक तीन प्रकार के होते हैं आईए इनके बारे में चर्चा करते हैं प्रथम श्रिणी उत्तोलक क्या आप अपने हाथों से बड़े भारी पत्थर को उठा सकते हैं जी नहीं, लेकिन आप एक चड़ी की साहिता से ऐसा कर सकते हैं, जो कि प्रथम श्रिडि उत्तोलक कहलाती है, प्रथम श्रिडि उत्तोलक में आधार यानि आलंब केंद्र में सित होता है, आलंब, आभार तथा आयास के मत् theo कहीं पर भी सित होता है, बर्मा यानि लोहदंड तथा कैंची प्रथम श्रिणी उत्तोलक के उधारण है। कैंची में आलंब केंद्र में इस्थित होता है, यह इस्थिर होता है, इसमें आयास पीछे से लगाया जाता है, तथा भार्थ सामने से लगाया जाता है। तुईतिय श्रिणी उत्तोलक ऐसा प्रतीत होता है कि ये बच्चे एक पहिये वाली ठेला गाड़ी की सवारी का आनंद ले रहे हैं उनके पिता उनको ले जाने के लिए दूतिये श्रिणी उत्तोलक का प्रयोग कर रहे हैं दूतिय श्रिणी उत्तोलक में आयास एक तरफ तथा आलंब दूसरी तरफ होता है एवं भार मध्ध में होता है। एक पईये वाली ठेला गाड़ी, सराउता यानि अखरोट तोड़ने वाला यंद्र तथा बोतल खुलने वाला यंद्र दूतिय श्रिणी उत्तोलक के उधार प्रयोग के लिये एक मचली पकड़ने वाली डंडी का प्रयोग करते हैं, जो की एक त्रेटिय श्रिणी उत्तलग होता है। मचली पकड़ने वाली डंडी में आया समध्य में होता है. एक तरफ भार होता है और दूसरी तरफ आलंब होता है. इस प्रकार का उत्तोलक त्रेतिय श्रिनी उत्तोलक कहलाता है. भूजा मचली पकड़ने वाली डंडी, जाडू, स्टेपलर आदी त्रेतिय श्रिनी उत्तोल पेंच, पेंच भी एक सरल मशीन है, ये कील की तरह दिखाई देता है, एक पेंच एक छड़ के चारों तरफ लिप्टा हुआ नत्समतल होता है, पेंच को मोडने के लिए कम बल का प्रयोग करना पड़ता है, क्योंकि एक पेंच अधिक दूरी तै करता है, काग निकालने का पेंच तथा एक जार का ढखकन एक पेंच के उधारण है, हम जानते हैं कि एक कील आसानी से बाहर निकलाती है, जबकि पेंच नहीं निकलता है, हम दिवार पर पेंच को लगा कर उस पर भार टांग सकते हैं, हम पेजों की साहता से जार को कस के बंद कर सकते हैं, जैक में लगे हुए पेंच की साहता से कार को उपर उठाया जाता है, एक साधारण पेंच कार को उठा सकता है, इस कारण से ही ये सरल मशीन कहलाया गया है, पच्चर, एक पच्चर में दो नत सम्तल होते हैं, जो कि किसी वस्तू को उठाने या उसे तोड़ने के लिए परस पर प्रयोग किये जाते हैं, जाकू, कुलहाडी का सिरा, पेंच कश, छेनी, आदी, कुछ पच्चरों के उठारण हैं, कॉलम का का कॉलम खा से मिलान करें, हमने क्या चर्चा की? पल का प्रयोग करके वस्तू का इस्थानांतरन करना कारे कहलाता है, किसी भारी वस्तू को उठाना कठिन कारे होता है, ऐसी मशीने जिन में कुछ या कोई भी भाग, गतिमान नहीं होता है, सरल मशीने कहलाती हैं, सरल मशीने छे प्रकारगी होती हैं, ये नतिस सम्तल, पहिया, एवं धुरी, घिर्नी, उत्तोलक, पच्चर तथा पेंच हैं, नतिस सम्तल यानी जुका हुआ सम्तल एक ऐसी चप्टी सत्य होती है, जिसका एक सिरा उंचा होता है, ये कारे को आहसान बनाता है, पहिया एवं धुरी में एक पहिया चल्दी तथा आसानी से गती करने में सहायता करता है, भार उठाने के लिए एक खिर्दी में एक पहिये तथा एक रस्से का प्रयोग होता है, एक उत्तोलक एक सीधी चढ़ होती है जो की एक निशचित बिंदू पर चलती है, एक उत्तोलक आपको भार उठाने में सहायता करता है, प्रतम श्रिणी उत्तोलक में आधार यानी आलंब केंदर में स्थित होता है आलंब आभार तथा आयास के मद्धे कहीं पर भी स्थित होता है दूतिय श्रिणी उत्तोलक में आयास एक तरफ तथा आलंब दूसरी तरफ होता है एवं भार मद्ध में होता है त्रीतिय श्रिणी उत्तुलक में आयास, भार तथा आलंब के मत्ध में होता है एक पेंच एक छड़ के चारों तरफ लिप्टा हुआ नत सम्तल होता है दो नत सम्तल परस पर मिलकर एक तेजधार बनाते हैं जो की पच्चर कहलाता है